जै मातादी दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूटीब चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 अगस्त 2021 के सिहिंग राशी फल के बारे में सिहिंग राशी के लोगों के लिए 9 अगस्त का दिन कैसा रहेगा इस दिन ग्रहों की ऐसी कौन सी यूती होने वाली है जिसकी वज़े सिहिंग राशी के लोगों के लिए ये दिन बड़ा ही यादगार दिन सावित हो सकता है तो उन सभी चीजों के बारे में हम जानेंगे आपकी जीवन से जुड़े प्रतिक शेत्र के बारे में हम जानेंगे बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ यहां आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी तो चलिए इस दिन की तिथी नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं अब ये जो दिन है ये सौमवार का दिन है जो की सावन महिने का तीसरा सौमवार है और इस दिन शुकल पक्ष की प्रती पदा तिथी होगी अशलेशा नक्षत्र होगा चंद्रमा की इस तिथी इस दिन सुभा नौ बजकर पचास मिनट तक करकराशी में है उसके बाद सहिंग राशी में प्रवेश कर जाएंगे चंद्र दे अब सहिंग राशी की हम बात करें तो आपके लगन में पहले से ही मंगल और बुद्ध मौजूद है दो ग्रह पहले से मौजूद है अब चंद्रमा भी सुभा नौ बजकर पचास मिनट पर आपकी लगन में आ जाएंगे तीन ग्रह एक साथ हो गए इसके अलावा इस दिन बुद्ध का राशी परिवर्तन भी है बुद्ध भी इस दिन सिहंग राशी में परिवेश करेंगे तो इस तरह से आपके लगन में आपकी राशी में चार ग्रह एक साथ मौजूद होंगे चतुर ग्रही योग का निर्मान का ये एक बड़ी ही पावरफुल इस्थितियात के लिए बन रही है क्योंकि चंद्र, मंगल, बुद्ध और शुक्र ये चार ग्रह मिलकर लक्षमी नारायन योग बनाएंगे धन योग बना हुआ है आपकी लगन में अब लगन तो देखिए आपका महतपून इस्थान है आपके वेक्तितों को दिखाता है पूर्ण वेक्तितों को आपके दिखाता है अब ऐसी स्थिति में लक्षमी नारायन योग का बना धन योग का बना आपके लिए ऐसी स्थितियों को निर्मित करेगा जो आपने कभी देख ही नहीं होंगे अब यहां सूरिय जो है वो आपके बारवे बहां में बैठे हुए करक राशी में आपकी राशी के स्वामी चंदर की राशी में है और इस दिन का अभी जीत मोर्थ है वो है दोपहर बारा बजे से बारा बज कर तरेपण मिनट तक यह हो गई ग्रह नक्षत्रों की इस्ति थी अब यह जो दिन है वैसे भी सावन का तीसरा सौमवार है भगवान शिव को समर पे यह दिन होता है भगवान शिव की पूजा आराधना के लिए उन से कृपा प्राप्त करने के लिए बहुत ही सुन्दर दिन है और ग्रहों का प्रभाव इतना अच्छा है कि आप जो भी कार्या करेंगे वो सोना बन कराएगा अब खुशी से भरा दिन रखवाई आपके लिए खुशी से भरा अच्छा दिन आपके लिए यह कहा जा सकता है अब इस दोरान इस बात को आप भली बाती समझ ले कि जब हम धन को जोडते हैं धन को संचित करते हैं तो आगे आने वाले समय में वो हमारे काम आता है इसलिए अपने मन में धन को संच करने का विचार बनाए धन जोडने का विचार बनाए इन्वेस्टमेंट करने का विचार बनाए कि आप किस तरह से अपने धन को कई गुना बढ़ा सकते हैं खर्चे पर ही ध्यान ला दें क्योंकि सेंग राशी के जातक बहुत खर्चिले होते हैं एशो अराम की शौकीन होते हैं आपका ग्यान आपका हास परिहास यानि आपका जो स्वभाव होगा वो बड़ा हसमुक होगा और अपने ग्यान की वज़े से भी आप चारों और लोगों को प्रभावित कर पाएंगे ऐसी बाते लोगों के बीच में आप चोड़ेंगे कि लोग आपसे प्रभावित होंगे आपसे बात करना चाहेंगे आपके विचारों को जानना चाहेंगे अन्य दिनों के अपेक्षा आज की दिन आपके सहकर्मी आपके साथ काम करने वाले आपको जादा समझेंगे आपक गर्म जोशी भरा दिन ठंडा भी कर सकता है, तो पहले बात की सच्चाई को जाने, समझे, उसके बाद रियक्शन दे, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, और एक चीज़ के लिए और ध्यान रहें, आपका जो प्रेमी हैं, आपको परियाप्त समय नहीं देता, ये शिका कारग्रह बैठे हैं, प्रेम के भी हैं, वैपार की भी हैं, शुक्र, खुशियों के, सुक्स विधाओं के कारग्रह बैठे हैं, मंगल, आपके उर्जा को बढ़ाने वाले, और साथ में जमी ज्यादा, यात्रा के कारग्रह माने जाते हैं, तो ऐसे ऐसे ग्रहे आपकी लग हैं तो प्रियास करें किसी योजना में हिस्सा लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आग़ जाएं वेपार करते हैं वहां अच्छी डील फइनलाइज करें अच्छे लोगों से मिलें लोगों से संपर्क स्थापित करें दुकानदारी करते हैं तो वहां का दिन भी बना हुआ है नई साज़ेदारी हो सकती है नई साज़ेदारी में काम की शुरुवात कर सकते हैं और अपने लाब को भी बढ़ा सकते हैं लक्षमी नारायन योगर धनियोग ऐसी नहीं है धन जरूर आएगा धन का जो प्रभाव है प्रवाह है वो तीज जरूर अगर आप विदेश जाना जाते थे काम के लिए, नौकरी के लिए या ओफिस की तरब से तो अपनी प्रयासों को तीज कर दे विद्य मामले बड़ी आसानी से आगे बढ़ेंगे विदेश जाने के मामले बड़ी आसानी से आगे बढ़ेंगे प्रतिद्वंदियों की जो गतिविधी है वो भी आपको नुकसान नहीं पहुचा पाएगी ऐसा अब आपने आपको अपने खारो परिवारिक जीवन की बात की चाहे तो वो आनन्दायक रहेगा परिवार में सभी की सेहत अच्छी होगी माता पिता भेन भाई जीवन साती सबकी सेहत अच्छी होगी तो आनन्द में जीवन रहेगा आप अपने परिवार की सदस्यों के साथ किसी धार्मे के स्थान पर भी जा सकते हैं ये एक मनोरंजन यात्रा होगी आपके लिए दर्म कर्म के मार्क पर जाना और परिवार के साथ एसी दर्शन करने जाना बहुत तम रिसलोंट आपको देखने को मिलेके और मानसिक शांती सबसे अधिक देखने को मिलेकि अब सिहिंग राशी के जातक जो काफी समय से किसी को डेट कर रहे थे तो वो relationship में जा सकते हैं वहीं कुछ लोग जो पहले से relationship में थे वो प्रेमी के आगे प्रेमी वेवा का प्रस्ताव रख सकते हैं तो ऐसी भी इस्तिथियां बन सकती हैं कुल मिलाकर कहा जाए तो आपके लिए एक बड़ा ही उचित ये दिन रहने वाला है और उपर से ये जो दिन है ये वैसे भी आमावस सावन का जो तीसरा सौवार है तो भगवान शिव को समर्पित है भगवान शिव की पूरी स्रद्धा पूरे मन के साथ आप आराधना करें भवान शिव्गा जलाबिशेक करें उनके पसंदिदा चीज़ें उनको अर्पित करें उनका आशिवाज जरूर मिलेगा और ग्रहों का तो साथ है ही आपके साथ ग्रहों के साथ से तो आपके लिए जिस्तितियां बहुत ही अच्छी निर्मित होने वाली है आज के दिन आप अपने जीवन साथी को कुछ गिफ्ट भी दे सकते हैं अगर उनके मन में किसी बात को लेकर उदाशी है तो उनको कुछ गिफ्ट के तोर पर दे सकते हैं इससे उनका जो दिन है वो काफी अच्छा वैतित होगा तो कुल मिलाकर आपका जो दिन है वो सबसे अधिक शानदार होने वाला है खुशी से भरा होने वाला है तो दोस्तो और अधिकसी जनकारियों लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को जद़ जद़ लाइक करें शेर करें